और क्या हाल है? पिछला लेक्चर अपन डिस्कस किए थे फोर्स के बारे, शायद आप लोगों को वो अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। जिसको नहीं आया है तो कृपया फिर से वो वाला वीडियो एक बार और देख ले, ठीक है। आज अपन पढ़ने वाले हैं inertia and Newton first law. सबसे पहले बात करते हैं ये न्यूटन के बारे। ये न्यूटन वो महापुरुष था जिसके सर पे क्या एप्पल गिर गया एक, हमारा बेड़ा गर्क कर दिया उसने, और उसने तीन लॉ दे दिए और वो हम लोग को पढ़ना पड़ रहा है। अब न्यूटन को ज़्यादा दोष नहीं देते हैं, न्यूटन का पहला लॉ पढ़ते हैं। तो न्यूटन का पहला लॉ पढ़ने से पहले हम लोग को सबसे पहले इनर्शिया पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि न्यूटन का जो फर्स्ट लॉ है ना वो एक्सप्लेन करता है प्रॉपर्टी ऑफ इनर्शिया। इसीलिए न्यूटन का फर्स्ट लॉ को लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे इनर्शिया, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे न्यूटन का फर्स्ट लॉ। तो आइए जानते हैं इनर्शिया होता क्या है। तो इनर्शिया क्या होता है? It is the property which explain the state of rest और मोशन ऑफ अ बॉडी। और उसके और भी डेफिनेशंस है, जैसे an object will continue to be in the state of rest और in the state of motion unless an external force acts on it. मतलब क्या, कोई बॉडी है रेस्ट में तो वो हमेशा चाहता है कि वो रेस्ट में रहे, ठीक है। और जो बॉडी है मोशन में वो हमेशा चाहता है कि वो मोशन में रहे। जब तक हम लोग उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं अप्लाई करेंगे तो वो ऑब्जेक्ट जो रेस्ट में है वो रेस्ट में ही रहेगा और जो ऑब्जेक्ट मोशन में है वो मोशन में ही रहेगा, ठीक है। तो यही है इनर्शिया। अब जो इनर्शिया है ना वो किस पे डिपेंड करता है और किस पे डिपेंड नहीं करता है। तो इनर्शिया मास पे डिपेंड करता है, ठीक है। क्या ये शेप पे डिपेंड करता है? बिल्कुल नहीं। क्या ये साइज के ऊपर डिपेंड करता है? बिल्कुल नहीं। तो क्या ये स्टेट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो रेस्ट में है या फिर मोशन में है, उसके ऊपर इनर्शिया डिपेंड करता है? बिल्कुल नहीं। तो it's only depends on mass, it is independent from shape, size and state of body, ठीक है। इनर्शिया तीन टाइप का होता है, ठीक है। एक हो गया इनर्शिया ऑफ रेस्ट, एक हो गया इनर्शिया ऑफ मोशन और तीसरा हो गया इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन। तो पहले इनर्शिया ऑफ रेस्ट को समझते हैं। तो इनर्शिया ऑफ रेस्ट क्या होता है? ये रहा डेफिनेशन, जिसको पढ़ के समझना है समझ जाओ, पर मैं इसको सरल भाषा में समझा देता हूँ कि एक बॉडी है जो कि रेस्ट में है, उसका स्टेट ऑफ रेस्ट जो है ना वो खुद से चेंज नहीं कर सकता है, कोई हमें बाहरी फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा तभी वो चेंज होगा। यही सेम जाता है इनर्शिया ऑफ मोशन के ऊपर कि यदि एक बॉडी मोशन में है तो वो खुद से रेस्ट पे नहीं आ सकता है जब तक हम लोग उसके ऊपर कोई फोर्स ना लगाए। और यही सेम चीज़ चल जाएगा इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन के ऊपर कि अब body can not change its direction by itself. तो अब पढ़ लेते हैं कुछ एग्जाम्पल इनर्शिया ऑफ रेस्ट का, फिर इनर्शिया ऑफ मोशन और इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन का, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ते हैं अपन कुछ एग्जाम्पल इनर्शिया ऑफ रेस्ट का।
सपोज एक आदमी है, ठीक है, और ये एक बस बना दिया मैंने, आदमी इस बस में ऐसे बैठा हुआ है और बस सडनली क्या करता है, आगे मूवमेंट करना स्टार्ट कर देता है। पहले बस रुका हुआ था, पर जैसे ही ये मूवमेंट करता है तो यह बैकवर्ड पुश एक्सपीरियंस करता है। तो जैसे ही बस आगे बढ़ता है तो ऊपर का जो बॉडी पार्ट है इट लीन्स बैकवर्ड। तो ये एग्जाम्पल हो गया इनर्शिया ऑफ रेस्ट का। दूसरा एग्जाम्पल एक और ले लेते हैं। सपोज, अ, एक ब्लैंकेट है, ठीक है, और उसको अपन पीट रहे डंडे से धड़ाम धड़ाम धूम धाम करके, तो क्या हो जाएगा, जो डस्ट पार्टिकल है जो रेस्ट में है, और ये जैसे ही अपन इसको पीट रहे तो ये तो मोशन में आ गया ना, ये मैट्रेस या फिर ब्लैंकेट जो भी कहो, पर ये जो डस्ट पार्टिकल है ये तो टेंडेंसी इसका कि रेस्ट में रहेगा, ये क्या हो जाएगा, झड़ झड़ के गिर जाएगा डस्ट पार्टिकल। तो ऐसे अपन ब्लैंकेट की सफाई करना भी अब सीख गए हैं, ठीक है। अब पढ़ते हैं कुछ एग्जाम्पल इनर्शिया ऑफ मोशन का, ठीक है। चलो इसमें भी बस ही लेते हैं। सपोज एक बस है जो कि मूव कर रहा है, ठीक है, और अब क्या हुआ, सपोज एक बकरा आ गया यहाँ पे, मेरा बकरा आ गया, तो बस वाला क्या करेगा, ब्रेक मार देगा। जैसे ही ब्रेक मारा तो पैसेंजर लोग एक्सपीरियंस करेगा forward push and the passenger will move forward. तो ये एग्जाम्पल किसका हो गया, इनर्शिया ऑफ मोशन का, ठीक है। अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज एक फास्ट बॉलर है, ठीक है, यदि वो खड़े खड़े बॉल फेंकेगा तो बॉल की स्पीड ज़्यादा नहीं हो पाएगी, पर यदि वो रनअप लेके आएगा और फेंकेगा बॉल, तो बॉल जो स्पीड से बैट्समैन के पास पहुंचेगा ना वो बहुत ही ज़्यादा होगी इन कंपेयर टू जो वो खड़े खड़े फेंकता है। तो इसका ये एग्जाम्पल हो गया इनर्शिया ऑफ मोशन का, कि जो फास्ट बॉलर जो होता है वो transfer its velocity to the ball, ठीक है। अब इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन के भी कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। सपोज एक बस है, ठीक है, और ये बस थोड़ा इस स्पेस की कमी के कारण बस को अपन ऐसे बना रहे हैं, और ये हो गया रास्ता, टर्निंग आ रहा है, बस टर्निंग पे घूमेगा भी, ठीक है। तो जैसे ही ये बस ऐसे मूव करता है तो एक फोर्स फील होता है इस पैसेंजर को इस तरफ, ठीक है, ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो ये एग्जाम्पल हो गया इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन का। तो अब अपन पढ़ेंगे Newton first law. Newton first law states that if a body is at rest और moving at a constant speed in a straight line, it will remain at rest और keep moving in a straight line at constant speed unless it is acted upon by a force. This postulate is known as law of inertia. ये हो गई बड़ी बड़ी बातें। ये न्यूटन का फर्स्ट लॉ है, ये एक्सप्लेन करता है प्रॉपर्टी ऑफ इनर्शिया को, इसीलिए ये न्यूटन का फर्स्ट लॉ को अपन क्या कहते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया।
ठीक है, तो न्यूटन जो है ना वो तीन लॉ दिया, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। पहला लॉ में ना वो फोर्स को इंट्रोड्यूस किया, दूसरा लॉ में फोर्स को मेजर किया, और तीसरा लॉ तो आप सबको पता ही है, एक्शन रिएक्शन वाला, कि अपन यदि कोई फोर्स लगा रहे हैं, कोई एक्शन कर रहे हैं, तो हम लोग को बराबर इक्वल अमाउंट का क्या मिलेगा, रिएक्शन मिलेगा। तो यही है थर्ड लॉ। तो ये न्यूटन के तीन सूत्र या फिर कहो लॉज। तो आप लोगों को न्यूटन का फर्स्ट लॉ समझ में आ गया कि जो इनर्शिया है उसी को वो क्या किया, उसके प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन कर दिया, इसीलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया कहते हैं। और इसके जितने भी एग्जाम्पल्स होंगे न्यूटन फर्स्ट लॉ के, वो सारे एग्जाम्पल ये होंगे जो हम लोग टाइप्स ऑफ इनर्शिया में जो एग्जाम्पल पढ़े थे। अब अपन पढ़ेंगे Newton second law of motion, जो कि आने वाला है नेक्स्ट वीडियो में, तो स्टे ट्यून। तो कैसा लगा आपको हमारा वीडियो अवश्य बताएं, और कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, और आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो कल ही मिलेगी, तो स्टे ट्यून, थैंक यू।